हेलो गाइस तो आज ना हम लोग यार कुछ अलग सा गेम खेलने वाले हैं। हर बार हम लोग कोई हॉरर गेम खेलते थे मतलब कि वहाँ पे पहले से कोई कांड हुआ रहता था, वहाँ पे जाके हमें इन्वेस्टिगेशन करना होता था और बहुत सारी चीज़ें होती थी, आपको पहले से पता है। पर इस वाले गेम में जहाँ पे कांड हुआ है ना, वहाँ पे जा करके हमें सबूत मिटाने हैं, ठीक है? वहाँ पे जो भी सबूत होगा वो उसको हमें मिटाना है ताकि कल को अगर पुलिस वहाँ पे आए तो उनको पता ही ना चले कि इस घर में या फिर इस पर्टिकुलर प्लेस में कभी कुछ हुआ भी था। तो भाई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलो यार देखते हैं कि हम किस तरीके से यार इस सारे सबूतों को मिटाते हैं। ओके तो हम लोग यार गेम के अंदर आ चुके हैं और हम लोग सीधा करने वाले हैं न्यू गेम। ओके ठीक है। बाकी I don't know यार कि जब हम लोग उस वहाँ पे साफ सफाई कर रहे होंगे तो वहाँ पे क्या हमें कोई भूत भी देखने को मिलेगा? क्योंकि यार अगर कोई कांड हुआ है, है ना, कोई अगर वहाँ पे मरा है तो भूत होने के चांसेस हो सकते हैं। बाकी मुझे कोई आइडिया नहीं है कि यहाँ पे क्या होने वाला। फिलहाल ये ब्लैक स्क्रीन हट क्यों नहीं रही है? ओके हटी। ओके फिलहाल यार यहाँ पे इस बंदे को ना एक अननोन नंबर से कॉल आ रहा है और ये कोई नॉर्मल सा बंदा है जो कि काम करता है। तो शायद यार इसको ये जॉब मिला है, ठीक है, कि जितने भी crime scene है ना वहाँ पे जाकर के हमें सबूत मिटाने हैं, क्लियर करने हैं। तो शायद उसके लिए इस बंदे को यानी कि हमें बहुत सारे पैसे मिलने वाले हैं और यार पैसों के लिए तो हमें यार करना पड़ेगा। तो फिलहाल यार हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। ओके यहाँ ये रही अपनी गाड़ी और हम अपनी गाड़ी में से यहाँ पे उतर चुके हैं गाइस। भाई ये गाली दे रहा था उसको। <laughs> खैर कोई नहीं, ये बोल रहा है कि इसको अपार्टमेंट 23 पे जाना और वहाँ पे चाबी उसने आसपास कहीं छुपा रखी है, ठीक है। तो वहाँ पे हमें आ, काम करना और उसके बाद पैसे भी हमें वहीं पे मिलने वाले हैं। फिलहाल हमें 23 अपार्टमेंट, अपार्टमेंट तो यही है, हाँ अपार्टमेंट तो यही है, पर चाबी हमें कहाँ मिलने वाली है? 23 तो यही है, पर मुझे चाबी कहाँ ल-, इसमें लगेगी चाबी? ओके चाबी हमें यहीं पे कहीं आसपास मिलने वाली है गाइस। चाबी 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 वेयर, इसमें क्या है? ओ चाबी मिली भाई, ठीक है फाइनली हमें यहाँ पे चाबी मिल चुकी है और इसको उठा ले भाई, ठीक है। और चाबी लग इसमें ल-, ओ 23 अपार्टमेंट, ओके कूल, ये यहीं पे लगने वाली है और हमने इसको अनलॉक कर दिया है। पर यार यहाँ अभी मैं बोलने वाली थी कि यहाँ पे तो कोई भी ऐसा कुछ सीन नहीं है, पर यहाँ पे तो बहुत भारी सीन हो रखा है। इसके ऊपर भी कुछ है, एक और चाबी है, मैंने इसको उठा लिया है फिलहाल। और यार यहाँ पे काफी ज्यादा दाग धब्बे लगे हुए हैं ब्लड के, ये भाई काफी गंदा वाला यहाँ पे लग रहा है, हाथापाई हुई है, है ना। पर मुझे इसको साफ कैसे करना है? इधर कुछ तो आ रहा है, ये है नल टैप है ना। ओके अपने को ये मिला यार, ये मॉप है अपने पास और हम इसको यहाँ से साफ सफाई कर सकते हैं शायद इसको, हाँ साफ सफाई कर सकते हैं, ये बढ़िया है भाई। हमें ये ऐसे ही करके सारे स-, भाई पूरा सिंक गंदा हो रखा है, पूरा सिंक गंदा हो रखा है। साफ कर दिया क्या हमने? नहीं, थोड़ा सा रह रहा है यहाँ पे। तो ऐसे ही करके गाइस हमें यहाँ पे ना सारे के सारे जितने अपने, अ, अ, crime scene के जितने भी सबूत है ना वो सारे के सारे को हमें मिटाना पड़ेगा और हमारा जॉब यही है, ठीक है। फटाफट से ओके अपना ये मॉप भी गंदा हो चुका है तो हम यहाँ पे आकर के क्लीन कर, अरे क्या है नल कैसे खुलेगा? तो ये भी गंदा हो रहा है। हाँ ये कैसे वर्क करेगा? हमें कुछ चाहिए क्या? कंटेनर चाहिए? कोई बकेट, कोई कंटेनर चाहिए जिसमें हम ऐसे बकेट, आई मीन इस मॉप को डुबा करके उसको धो सके। पर यहाँ पे आसपास मुझे बकेट नज़र नहीं आ रहा है। ये शायद अपने को बकेट मिली है, इसको हम यहाँ पे रख सकते हैं। ओके फाइनली, ओके क्लीन कर लिया भाई, फाइनली फाइनली। अब हम लोग उसको पहले पोंछ लेते हैं। ठीक है, अब ये सारी जगह को भी हमें साफ़ करना पड़ेगा ऐसे ही गाइस फटाफट से। और यार दिक्कत ये है कि ये मॉप भी गंदी हो जा रही है यार, ये मॉप को भी साफ़ करना पड़ रहा है। कुछ ज़्यादा यहाँ पे प्रैक्टिकल चीज़ें चल रही हैं, पर कोई नहीं यार, हम जल्दी जल्दी से यहाँ पे सारे खून जो है ना इनको साफ़ करते हैं। अदरवाइज यार ऐसा ना हो कि यहाँ पे कोई भूत आया और अपना, और ये शायद गंदा हो चुका है, हमें वापस इसको साफ़ करना पड़ेगा, डिप करना पड़ेगा। ये कहीं बकेट का, बकेट का ही पानी गंदा ना हो जाए, फिर पता नहीं इसको मैं कहाँ फेंकने जाऊँगी। चलो इसको साफ़ करते हैं, देखते हैं यार हम लोग अपने ना साफ़ सफाई के रेटिंग में कितना ज़्यादा हमें मिलता है और कितना भाई ये सेटिस्फाइड रहता है। ठीक है, क्योंकि यार हमें चाहिए पैसे। यहाँ आसपास ब्लड है, वो दीवार पे अभी भी है ब्लड, भाई इधर भी है यार। इतना छोटे छोटे तरीके से कैसे देखूंगी मैं। आई थिंक अब हमने क्लीन कर दिया, अपने मॉप को भी हम यहाँ पे साफ कर लेते हैं थोड़ा सा। हाँ जी, अब हम लोगों ने यहाँ की साफ सफाई तो कर दी है ना, फोर्टीन परसेंट ब्लड हम लोगों ने यहाँ पे साफ कर दिया है और हमें आगे जा कर के देखना पड़ेगा, शायद ये भी खुलेगा। <gasps> भाई यार यहाँ पे तो कितना ज़्यादा गंदगी फैला रखा है।
Oh, fuck. I didn't know I signed up for this.
<laughs> ये भी बोल रहा है कि पता नहीं मैंने इस कॉन्ट्रैक्ट पे साइन ही क्यों किया, इतना ज़्यादा यहाँ पे गंदा बंदा फैला रखा है यार। शिट भाई, ये जल्दी जल्दी साफ भी नहीं हो रहे हैं। ये सारे कुशन वगैरह में भी लगे पड़े। ये क्या है? ये किसी का फ़ोन पड़ा है, इसको उठा लेती हूँ मैं फिलहाल।
I need to talk to you. Can't we just do it on the phone?
रख रख, ओहो ये फिर से गंदा हो गया।
No, can't. Stop sneaking around and drag your ass over here.
ठीक है, यहाँ पे जा कर के पहले अपना जो बकेट है ना इसको हमें रखना पड़ेगा।
Easy, bro. I am on my way. I'm waiting.
Okay, अब अपन इसको करते हैं साफ सफाई। ठीक है यार, अभी हम लोगों ने यार इसको काफ़ी क्लीन कर लिया। अभी हमें अंदर जा करके ना और इसको शायद आ, क्लीन करना पड़ेगा। पर यार यहाँ पे जो हालत है ना बिल्कुल ख़राब कर रखा है, बहुत ज़्यादा गंदा वाला। तो पहले ना मैं यहाँ पे ब्लड वगैरह पहले साफ़ करूँगी और इसके बाद ना हमें यहाँ पे जो चेयर और ये कुशन वगैरह इन सबको भी सही जगह पे रखना पड़ेगा, इनको भी साफ करके। पता नहीं यार किस, मुझे समझ में नहीं आ रहा किस लोगों ने कि, कितना गंदे तरीके से यहाँ पे फाइट वाइट करी है। और अभी तक अभी हम लोगों ने यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट ही ब्लड साफ किया है। भाई बहुत काम बाकी है अभी। पता नहीं यार ये चंद पैसों के लिए मैंने ये काम स्टार्ट ही क्यों किया, मैं तो ये सोच रही हूँ। भाई दीवार देखो यार, ये जो सारे कुर्सी देख रहे हो ना जगह जगह फैले हुए हैं, इन सारे के सारे को यार हमें ना सही तरीके से अलाइन करना पड़ेगा। आई I mean mean, इनका जो पोजीशन होगा ना यार उस जगह पे हमें इनको रखना पड़ेगा, ताकि कल को कोई भी इस घर में आए ना तो उसको यहाँ पे पता ना चले कि यहाँ पे कोई कांड हुआ है। ठीक है, आई थिंक ये वाला एरिया भी काफ़ी ज़्यादा साफ हो चुका है, पर ये ऊपर वाली दीवार रह रहे हैं।
इनको करना पड़ेगा। अब यार ये वाला रूम तो हम लोगों ने साफ कर दिया फिलहाल, ये वाला भाई यहाँ भी गंद फैला रखा है लिटरली। ठीक है, यहाँ पे अगर हम स्पॉन्ज यूज़ करें तो, हाँ स्पॉन्ज से जल्दी साफ हो रहा है ना, ये वाला जगह स्पॉन्ज से साफ हो रहा है, टेबल वगैरह जल्दी साफ होंगे शायद। ये चमका दिया, और क्या स्पॉन्ज से क्या साफ हो सकता है? ये टेबल पे कुछ है भाई, टेबल वाली चीज़ें ना ये स्पॉन्ज से जल्दी साफ हो रही है यार। चलिए बढ़िया हुआ। ठीक है गाइस, हम लोगों ने यहाँ की इस यहाँ का ये, चलो गाइस यार यहाँ पे भी हम लोगों ने ना काफ़ी साफ सफाई कर दी है ना।
I should use a sponge.
और ये मेरे ही पैर का दाग पड़ रहा है बार बार, शिट। मुझे इस ब्लड से भी बच करके रहना पड़ेगा क्योंकि यार मेरे पैर पे लगते हैं ना, ये वापस से गंदगी फैला दे रहा है। ओहो, वापस से जाओ, इसको क्लीन करके आओ। वेयर इज माय बाथरूम? चलो क्लीन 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 क्लीन। ठीक है, अब ये सारी चीज़ों को हमें उठाना पड़ेगा, है ना। तो इसके लिए हमें चाहिए आई थिंक डस्टबिन। ओके, ये वाली चीज़ें, तो ये हम इसमें उठा के भरते जाएंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें उठा उठा के हमें फेंकना जितने भी यहाँ पे आ रहे हैं। ओके, हम लोगों ने शायद हर कुछ यहाँ पे उठा लिया ना। ये क्या है? ये तो नहीं उठेगा। ओ भाई यहाँ पे, ओ शिट भाई यहाँ पे तो बंदा मरा हुआ है भाई।
Stabbed to death. Allegedly in self-defense.
ये खुद को बचाने में मरा है या फिर क्या मरा है, आई डोंट नो। पर फिलहाल हमें ये सारी चीज़ें यहाँ पे हटानी पड़ेगी। जिस चीज़ के लिए हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है ना, वो काम तो हमें करना ही पड़ेगा गाइस। मेरे पास कोई भी ऑप्शन नहीं।
To empty the trash can first.
ओके, इसको ना मुझे कहीं फेंक के आना पड़ेगा, पर मैं इसको फेंकूँ कहाँ? कहाँ फेंकूँ मैं इसको, कचड़े को? हम्म, अपने गाड़ी में भर करके इसको लेते जाऊँ क्या बाहर? इस साइड से हम आए थे ना, किधर से आए थे हम? हाँ इधर से आए थे। तो फिलहाल ना मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ। ठीक है, अभी चलते हैं और वापस जितने भी और, अ, ट्रेसेस पड़े हैं ना उनको उठाना पड़ेगा। तो हम इधर से आए थे ना, ठीक है, ये सारी चीज़ें भी हमें उठा के रखनी पड़ेगी। बॉटल वोटल से यार यहाँ पे ना बड़ा गंदा वाला फाइट हुआ, मतलब मुझे लग रहा है कोई बॉटल ना किसी के सर पे बजाया है, उस तरीके का चीज़ यहाँ पे हो रहा है। पर कोई नहीं, हम उठाएंगे सारा का सारा। और कुछ है? ये बार से खोल के देखो क्या? ओ भाई बड़ा गंदा वाला, यहाँ भी फाइट हो रखी है, इधर भी है।
What the hell happened out there?
ये क्या है? ये क्या है भाई? ये ग्रीन ग्रीन से क्या चमक रहा है, समझ नहीं आ रहा। ऊपर से ब्लड आ रहा है। ओह शिट, इसको खोल सकती हूँ मैं?
आ!
What the actual fuck?
मम्मी!
Seems like our guy had another hobby.
भाई यहाँ पे तो यार एक मर्डर नहीं, कितना ओ भाई ये एटिक भी पूरा गंदा कर रखा है। कुछ बाहर से चमक रहा है, उस साइड से कुछ तो इंडिकेट हो रहा है जो मुझे समझ में बिल्कुल। ये भी खुलेगा। ये कुछ फार्मिंग टाइप में है, वीड फार्मिंग चल रही थी, क्या चल रही थी? इधर भी कुछ कुछ पड़े हुए हैं। बाकी यार यहाँ पे कांड तो भयानक हुआ यार। उफ, इतने सारे साफ सफाई हमें यहाँ पे करने पड़ेंगे।
At least he didn't screw me over.
पता नहीं यार, मैंने फिलहाल इसको उठा, इसके पास है यार ये कुछ, इसको भी उठा ही लेती हूँ ना।
Murder weapon.
ये जो चाकू से मारा गया, चलो इसको भी मैंने उठा के इसमें रख दिया है।
That letter P is pretty incriminating.
और फिलहाल अब यहाँ की साफ सफाई हमें स्टार्ट करनी पड़ेगी, वरना ये मेरे पैर से ना गंदे होते जा रहे हैं। ठीक है, इस लाश को भी हमें उठाना पड़ेगा ऑब्वियसली यार। सबसे बड़ा पॉइंट तो यही है, क्राइम में मैं साफ सफाई तो कर दूंगी, अगर हम लाश को ही ठिकाने नहीं लगाएंगे तो तो भाई गलत सीन हो जाएगा। तो उसको तो हमें उठा करके ना रखना पड़ेगा। आ, मैं उठा करके ना उसको अपनी गाड़ी में भर के लेके जाऊंगी इधर से, और कहीं दूर कहीं ठिकाने लगा दूंगी, क्योंकि यार अभी तो मुझे बिल्कुल, मैं इसको उठा ही लूँ क्या? तू अंदर रहियो, उठा सकती हूँ मैं इसको? इसको नहीं साफ करना भाई, इसको उठाना है। कैसे उठाऊँ मैं? अगर तू अंदर जा, मैं इसको उठा सकती हूँ।
Damn, heavy.
ओ भाई उठा लिया मैंने इसको।
What an owl. I guess I
और ये काफ़ी ज़्यादा हैवी है, ये बंदा बोल रहा है, क्योंकि मैंने उठाया नहीं, उठाया तो उसने ही है। ठीक है, तो हम इधर से आए थे ना, तो इसको हम ले जा करके ना अपनी गाड़ी में पहले रख के आते हैं यार, इसको हम इधर उधर नहीं छोड़ सकते। अगर किसी की नज़र पड़ी तो बहुत बड़ा कांड हो जाएगा। ये कचरा भी हमें ले करके जाना है, ये हमें याद रखना है। ठीक है, तो यहाँ से चलते हैं। हम लोगों ने यहाँ पे नीचे पे अपनी गाड़ी पार्क कर रखी थी शायद, मुझे नीचे जाना पड़ेगा इसको रखने के लिए। मुझे चेक करना है कि अपनी गाड़ी में हम लोग इसको भर भी सकते हैं या नहीं, या फिर कहीं इसको कहीं और ही हमें इसको रखना पड़ेगा, कोई आइडिया नहीं है। तो पहले अपने गाड़ी में हम लेकर के जाते हैं। और डस्टबिन शायद हम यहाँ पे फेंक सकते हैं, पर यहाँ पे भी तो पता चल ही जाएगा यार कि कोई अगर आया तो। जा इसमें ये क्या हो रहा है?
Ugh, no need to thank me.
ओ पैक हो गया, खुद ही पैक हो गया। ये बढ़िया था गाइस। चलो ओके, ये कहाँ पे लगना था? इसकी जगह कहाँ पे है? इसकी जगह यहाँ पे है। ठीक है, और स्पॉन्ज निकाल के इसकी साफ सफाई कर देते हैं क्योंकि ये साफ नहीं था। ठीक है, और भी कोई चीज़ें हैं जो हमें सही जगह पे लगा, जैसे कि ये पेंटिंग हो गया है ना, तो इसको हम उठा करके यहाँ लगा देंगे। ये पेंटिंग हो गया, ये इधर आ जाएगा, ये इधर हो गया।
Like no one was ever here. It won't move Like this.
इसको यार, इसको इधर तू पहले हट, इधर हट तू, तू भी इधर हट। भाई इसमें भी तो ब्लड लगाई है, ये हमने इसको यहाँ कर दिया, ठीक है। <clears throat> और इसे ब्लड लगा, पहले इसको भी यार हमें स्पॉन्ज से साफ करना पड़ेगा, ठीक है। और इसको अभी हम लोग उठा करके, अरे उठाना है भाई इसको, हम इसके ऊपर, ओ यहाँ पे लगाना है शायद, हाँ लग गया, कूल। तो नीचे लगेगा, ठीक है। ये कहाँ की जगह, ये कहाँ की कुर्सी है? तो इधर आ, हट। पूरा घर सजाने आई हूँ क्या मैं इसका? ये किसकी है? ये किसकी, इसकी तो नहीं लग रही है, ये किसी और सो, ग्रीन वाला सोफा उधर है, आई डोंट नो इसके अंदर कुछ है क्या। यो ये रहे पैसे गाइस, पैसे हमें यहाँ पे मिल गए हैं जो कि पैसे हमें चाहिए थे।
Might as well
अब मैं यहाँ से भाग जाऊँ कि अपना काम तो नीचे भी कुछ नोट पड़ा है, हंड्रेड डॉलर, इसको भी उठा लिया मैंने।
That guy was.
यहाँ पर कुछ पार्ट मिसिंग है शायद, यहाँ पे एक पार्ट मिसिंग है और एक उसका मिसिंग है जो कि मुझे नहीं पता कहाँ पे है। और इधर भी कुछ पड़े थे, हाँ ये रहा, ये अपना जाएगा इधर, ठीक है। और एक और सामान थी ना, ये रही, ये आएगी इधर, किधर, इधर। ओके, यहाँ पे सारा काम हमने कर दिया। ये, ये गिर कैसे जा रहा है भाई, पागल वागल है क्या? अभी सही हुआ, ठीक है। यहाँ पे कुछ गंदगी है जो कि साफ करनी पड़ेगी, ठीक है। अब सारा साफ सफाई करते हैं हम। ट्रेसेस उठा लिए, सारे चीज़ों को हम लोगों ने रख लिया है और ब्लड हम लोगों ने एट्टी परसेंट साफ कर दिया गाइस, है ना। बाकी के थोड़े से रह गए, उसको भी हमें साफ करना है। बाकी घर को यार मैंने काफ़ी बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज कर दिया है। अभी जो अपना काम है यार वो तो करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। अब तो फटाफट से इसको हम क्लीन ही करते हैं। और अभी तक तो मुझे कोई भी जंप स्केयर देखने को नहीं मिला है, तो शायद आई थिंक ये हॉरर गेम नहीं है। सिर्फ हमें यहाँ पे क्लीन करना है। ये लास्ट भी, इस लास्ट को भी ठिकाने लगाना भी मेरे को ले करके जाना पड़ेगा नीचे। कोई नहीं, अब एक काम करती हूँ मैं ना, इसको रख के आई जाती हूँ, एक झमेला है।
I feel sorry for you, but if
चलो इसको उठा लिया। हम्म, ये बोल रहा है कि भाई इसको ऐसे उठाने में ना मुझे खुद ही बुरा फील हो रहा है, पर अभी पुलिस की साउंड आ रही है गाइस, पुलिस की साउंड आ रही है। मुझे लग रहा है पुलिस वालों को इस चीज़ की ना खबर है, तो पुलिस के आने से पहले मुझे इस चीज़ को ना ठिकाने लगाना पड़ेगा। भाई ये यहीं पे तो नहीं आ रहा। जल्दी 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 जल्दी, कम ऑन कम ऑन युवा कम ऑन। चलो इसको मैंने डाल दिया और ये भी पैक हो गया।
yesterday I was ordinary, but I have other people to look out for.
ठीक है ठीक है ठीक है, अब चलो ऊपर चलते हैं। और शायद एक लाश और थी यार ऊपर, शायद एक लाश और थी ना। और अभी तो देखो हम लोगों को गार्बेज है ना, उसको लेकर के जाना है। एक, एक बॉडी और रह रही है, कोई दिक्कत नहीं है। गार्बेज तो हमने बाहर ही रखा है, जब उसको जाना होगा उठा लूँगी। एक विक्टिम और है जिसको हमें उठाना है, और वो विक्टिम कहाँ पे है कोई आइडिया नहीं है। ऊपर चलते हैं एक बार। ओफ शिट, ये तो भर गया यार, इसे यहाँ पर नल है, कूल, जाना नहीं पड़ेगा अपने को। और अब अपन यहाँ पे करते हैं साफ सफाई। एक बॉडी और बता रहा है गाइस, मुझे समझ नहीं आ रहा है एक बॉडी और कहाँ पे है। फिलहाल तो अभी मुझे जो दिखा वो मैंने डाल दिया है। ओके आई थिंक यहाँ का सब कुछ सही हो। यहाँ इधर ब्लड है, ब्लड है, ब्लड है, ब्लड है, ब्लड है, ब्लड है। साइड में कुछ ब्लड दिख रहा था, ये क्या है
My stomach's already in knots.
पता नहीं। और एक डेड बॉडी अभी भी, और यहाँ पे ब्लड बोल रहा है कि अभी तक आपने 36% ही साफ किया है। ये बोल रहा है एटिक का जो आपका ब्लड है ना वो 36% ही साफ हुआ है। ओ माय गॉड, इधर भी है, इस साइड तो मैंने देखा ही नहीं।
Things change from really, really bad to absolutely.
शिट, उफ भाई यहाँ पे तो देख रहे हो लड़की को मार करके टांगा गया है। सीरियसली, इसको इससे ना स्पॉन्ज से अच्छे से साफ हो रहा है ये। जितने भी कपड़े वाली चीज़ है ना उस पर ये अच्छा काम कर रहा है। पर यार इसने बहुत बुरा हुआ है गाइज, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बुरा हुआ है। ठीक है, धो लिया हमने इसको। और अभी जा कर के यार इस, इस लाश को ठिकाने लगाना पड़ेगा हमें। फिलहाल मैं इसको उठा के नीचे उतार ही लेती हूँ ना, इसको नीचे उतार लेती हूँ गाइज मैं।
If I bail, the cops will find out what happened here.
चल तो इधर गिर। भाई कैसे फेंक रहा है, मर गया तो मतलब इज्जत ही नहीं है, ऐसे थोड़ी होता है।
This might lead them to Tyler. Tyler will surely lead.
साफ कर, साफ कर भाई। कुछ ब्लड तो यहाँ पे सूख गए, उनको साफ करने में ना काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लग रहा है। कोई नहीं, इसको हमें ना अपने ये डब्बे में भरना पड़ेगा गाइस, इसको भरना पड़ेगा। कोई भी सबूत यहाँ पे नहीं छूटना चाहिए, कोई भी सबूत। भर गया अपना बैग तो भर गया। अब इसको हम लोग को बाहर निकाल के रख देते हैं और इसको भरते हैं। पता नहीं इसको मैंने उठा लिया है।
Just like
अबे यार इसको भी तोड़ना है भाई। पता नहीं मुझे कितने पैसे इसने पे करे यार, मैं तो इसके अच्छे खासे पैसे लेने वाली हूँ सीरियसली।
to end up having to cover up for a serial.
ये मेरे को कितना गंदा गंदा ये मेरे से काम करा रहा है। बाकी बैग को मुझे ठिकाने लगाना पड़ेगा इसमें, याद रखना पड़ेगा मैं बैग फेंक कहाँ कहाँ पे रही हूँ, है ना। ये भी एक बड़ा सा सीन है। चलो अब बारी है ये जो लाश और ये जो अपने पास आ, ये डस्टबिन के ये पड़े हैं ना, इनको उठाना है। फिलहाल मैं इसको लेकर के नीचे चलती हूँ और इसको अपने गाड़ी में डाल के आती हूँ। ओके गाइस यार हम लोग बड़ी मुश्किल से यार यहाँ तक आ चुके हैं, क्योंकि मुझे ना बार बार पुलिस की सायरन यहाँ पे सुनाई दे रही है। तो इसको रखो और ये भी पैक हो जाएगी। पैक हो जा, हो जा भाई।
That guy who killed you?
okay पैक हो गया।
Yeah.
बैग हमने कहाँ रखा था यार, इसको पहले उतार के ना मैं दोनों बैग को ना उठा ही लेती हूँ। इसको ले जा करके मैंने नीचे, क्योंकि बड़ा अंदर के साइड पे है, इसको भी ले करके अपन नीचे। आ, अपने पास टोटल तीन बैग है ऐसे, है ना, दो तो ये रहे है ना, तीसरा वाला हमने शायद गेट पे छोड़ रखा है। चलो गाइस हम लोग यहाँ पे तीनों जो अपने कचरे के बैग है ना वो लेकर के आ चुके हैं। फटाफट से एक एक करके हमें इसको नीचे लेकर के जाना पड़ेगा। पर मैं अभी भी ना यहाँ पे ये श्योर नहीं हूँ कि ये हमारे आप बैग में आएंगे या नहीं, आई मीन अपने वैन में आने वाले हैं या नहीं। तो इधर ही गिर गया, उधर जाना भाई, उधर।
अरे इसको मैं कहाँ ले जाऊँ फिर? अच्छा इधर ऐसे आएगा, चला गया फिट। ये यानी कि अपने वैन में इसको हमें रखना था, तो हम फटाफट से यार अपने जो दो बाकी के बैग है ना उनको भी लेकर के आते हैं। गाइज यहाँ पे पुलिस की सायरन मुझे बार बार सुनाई दे रही है, बार बार। ये दिक्कत कर सकता है अपने को। ठीक है, जल्दी से अपना काम यहाँ पे करके ना मुझे निकलना पड़ेगा। ठीक है, अपना काम हो गया, सारा कुछ हो गया। फटाफट से हम लोग इसमें बैठने वाले हैं।
Three bodies in my car. Is it still me behind the wheel?
Yes ठीक है, बैठ चुके हैं हम लोग यहाँ पे और हमें यहाँ से निकलना है। और शायद यार हम लोगों ने अपना जो क्लीन करने वाला काम है ना बड़ा बढ़िया तरीके से करा है। बैड कॉल, ब्लड हमने कितना साफ करा, 98%, 2% छूट गया। कहाँ का छूटा? ओके मैं समझ गई। फर्नीचर भी 5% रह गया यार। 86% अपने को काम मिला है, पर वो यार ब्लड मैं समझ गई, जहाँ पे वो नल था ना वहाँ पे थोड़ा सा ब्लड छूट गया था यार। और फर्नीचर का मुझे आइडिया नहीं है, फर्नीचर तो आई थिंक मैंने सारे के सारे सेट फर्नीचर छूट सकता है। बाकी चलो यार इस गेम का ना और भी पार्ट है, यानी कि अलग अलग लोकेशन पे हमें जाकर के crime scene है ना उनको आ, हटाना पड़ेगा, यानी वहाँ से हमें चीज़ें क्लीन करनी पड़ेगी, सबूत मिटाना पड़ेगा। तो अगर आपको पसंद आई है ना ये वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मुझे कमेंट करके बताना कि क्या मैं इसका नेक्स्ट पार्ट डालूँ या फिर नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।